हेलो दोस्तों अभी आपको एक न्यूट डिजेन में स्कॉट ड्रेस कटिंग करके दिखाते हैं फिरी स्टेचिंग भी करेंगे यह अपने सिमर फाइबरिक तीन मिटर ले लिए आपको सबसे पहले डबल फाइबरिक है यह लैनिंग इस पर में डबल फोल्ड कर दिया सबसे पहले हम इस कट काटेंगे उसके बाद योब काटेंगे सीधे स्केल से हम सीधे निसान लगा लेंगे कि यह आगे इंच का निसान होगे मार्जिम हो गया योग रखना है में 15 आप में बल सारे पंद्रा इंच योग रखने तो मैंस कर लेंगे सारे पंद्रा इंच और थर्टी टू लेंथ है शॉट ड्रेस का थिप पर निसान लगाएंगे और त्वटी थी हाथ पर हम हिप का निसान लगाएंगे साड़ी ताइस इंच पर फिर सीधे स्केल से निसान लगा लेंगे सीधा इसे सीधा निसान लगा लेंगे सबसे पहले हम हिप का निसान लगाएंगे हिप 34 हाफ है 34 तो क्योंकि यह इस्टेजवल फैबरिक है तो हम उतना ही रखेंगे 34 रखेंगे अब दोट का निसान लगाएंगे साड़े तीम पर क्योंकि यह साइच का में इसलिए हम डॉट कम करेंगे इसका और 24 है 24 इंच इसका 24 इंच वेस्ट है 24 इंच पर निसान लगाएंगे और एक इंच दोट का मैनेस करेंगे यह से प्लस करेंगे फिल लगा देंगे अब यह वाले क्रोस है इसके क्रोस वाले इसके इसके हम निसान लगा लेते हैं सीदे वाले इसकेल से डॉट का निसान लगा लेंगे इसकेल कर दोस्तों अब हम योग काट लेते हैं बश्टियर लोग का फाबरिक जो है यह लाइनिंग हम सिंगल ही रखेंगे और इसमें शिमर का प्लेटिंग है तो इस हिसाब से हम सिंगल ही रखेंगे अगॉल है आपको मैंने तूसर्य वीडियो में मेरे इसमें और वी वीडियो इसमें मैंने पैटन का बताया थ fact किस तरह काटते हैं मैंने single dot point का भी वता जाए जाए कि किस तरह dot point रखते हैं, तो तो आगर वह वीडियो नहीं देखे तो वह वीडियो देख लिए जिह उसमने pattern का समझ में आ जादयागा किस तरह pattern कटते हैं कि इस pattern से हम निशान लगा लेंगे refresh कि म८्लें विशाप से कि इस से में निसान लगा लेंगे हम तो दोस्तों मैंने ये निसान लगा दिया है अब योग का निसान लगा दिये है कि यहां से डोर पॉइंट ले लेंगे नाइन डोर पॉइंट है तो नाइन के हिसाफ से हम नाइक लेंगे इसको सेव कर देंगे ठीक है इसको कट कर लेते हैं अब कर दो चेस्टिंगर 29 ने तो 29 के हिसाफ से हम इतना रखेंगे दोस्तों इसका जब मेजर्मेंट इसमी साइट मारेंगे दूस्तों निसान लगा देंगे किस तरीके निसान लगाते हैं वह भी देखा देंगे लगको कर देखा दिया है अब इसको इस तरह के से हम देख लेंगे कि कहीं से जाधा कमना हो रहा हो यह में सीजा कर गया इसको कि वेस्ट 24 है 24 के इसाफ से इतना मार्जिन 2 इंच का होगी है अब नीचे वाले इससे काट लेते हैं कि बैक का कि यह तूब से में है तो दोस्तों इसमें बैक में लाश्टिक लगाना पड़ेगा जिससे फिटिंग सही आएगा और हम बैक में जिप देंगे तो सबसे पहले यह बैक का जिप के निसान का हुग है यहां से कि 29 पर निसान लगा लेंगे चेस्ट का और वेस्ट का भी 24 पर निसान लगा लेंगे एक इंच पलस कर देंगे जो डॉट का लेगा निसान कर आइप कम सान लगा लगा दिए सिद्गेशन से ढॉट का भी सारीति इन पर निसान लगा के सीद्गे और देंगे ठीर बलतन यह पर थनी मईट काटा था यह इसको यहां से मिला लेंगे इससने हम सीथा निसान सिस्धे वाले स्केस है इसलेंगे दोस्तों पर इसको हम कट कर रहें जो हमारा योग कट गया तो फो गया यह जीप का मार्जिंग हो गया वैक मीज़े आख मैं अब इन्फोटेट सीज दोस्तो ट्वाइंटीनाइन है तो 29 के depending सब्रस्टोपीसम बींच में रखांखे तो से में तों से मीचे नहीं ढल के व्यूंटीण के o कि 12 चम बैक में लाश्टिक रख़ लाइंगे हैं कि आग Chaos दो संत कुंद कर ड्रेक है तो फरेट आप पहले नहीं काटेंगे, बैक में ड्रेक नहीं है को बैक को हम काट लेते हैं। हमने बैक काट दिया, चलिए अब इस्टिचीन के लिए चलते हैं कि किसमी सिलीज नहीं में नहीं है, और फरेंट में पिलेट हैं, नीचे में पिलेट है तो ये बहुता हैं बे これ बहुत बेधर हैं ना व्रुम देख ऑघो साफ ?'T और ये लाश्टिक है जाएगा, ऑप क्तों लाश्टिक लेगक소 फीमर्ण के, इस सब्सक्राइन दीख में कहए करेंगे अच्छे से जब जाके ड्रेप सेट होगा इसे दोस्तों यह ड्रेप सेट हो गया है यह इस तरह से ड्रेप सेट करते हैं कि इसल मेरा जब ह Griff You से ड्रेप सेट कर दिये हैं यह योगत तयार हो रहा है योगत तयार होने के बाद पिर मेंनाची से इसकाट लोड़ेगे और फिर आगा आपको दिखाते में कि कि इस्तर पूरर अपिस तयार होते है चर्द Ur आपको देखाते हैं किस तरह पीस त्यार होता है